नमस्कार, Hindi Sahityawarta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, यूजीसी जेआरएफ 2021 की तैयारियों के अंतर्गत पिछले कल हमने अपना discuss कर लिया था कि क्या हमारी जो प्लानिंग है, क्या रणनीति है और किन स्ट्रेटजी के ज़रिए हम 2021 का जो जेआरएफ हासिल कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक वो वाला लेक्चर नहीं देखा है तो आप उसको जाके देख सकते हैं, जहां से आपको बहुत सारी चीज़ें हो सकता है सीखने को मिल जाएं, हो सकता है आपको बहुत सारी मोटिवेशन मिल जाए। तो प्लीज़ आप एक बार उसको देख लीजिएगा। अब हम बात करते हैं कि बहुत सारे विद्यार्थी जो ये कह रहे थे कि सर हमें कौन सी ऐसी पुस्तकें हैं जो हमें पढ़नी चाहिए, उसके बारे में भी आप एक वीडियो बनाइए, या फिर ऐसी पुस्तकों के बारे में लगातार मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि कौन सी पुस्तकें आप पढ़ते हैं और किन के ज़रिए हम भी अपना जेआरएफ कर सकते हैं। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बेहद उपयोगी है कि कौन-कौन सी ऐसी पुस्तकें हैं जिनके ज़रिए हम पहुंच सकते हैं जून 2021 के जेआरएफ के पास। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, मैं हमेशा एक चीज़ कहता रहता हूँ कि हिंदी साहित्य का इतिहास आचार्य रामचंद्र शुक्ल का, इस पुस्तक को हम कभी भी छोड़ नहीं सकते क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और हिंदी साहित्य का ये आधार ग्रंथ है, है ना। इसके बिना हम कोई भी हिंदी की परीक्षा पास नहीं कर सकते। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास, आप हिंदी की रिलेटेड, हिंदी से रिलेटेड कोई भी परीक्षा देख लीजिए, इस पुस्तक से आपको कुछ ना कुछ चीज़ें ज़रूर पूछी जाएंगी। या ये कथन किसका है, उसमें आप देखते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल हंड्रेड में से आप ये मान के चलिए कि सिक्सटी परसेंट पार आचार्य रामचंद्र शुक्ल ही उसका सही उत्तर होता है, ठीक है ना। तो शुक्ल की पुस्तक को आप डिनाई नहीं कर सकते UGC NET JRF की परीक्षा के लिए, ठीक है। ये सबसे महत्वपूर्ण है। सबसे पहले इस चीज़ को, इस बुक को आप खरीद लीजिए, ये बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर दोस्तों मैं इसलिए इनका जो बीच वाला पेज दिखा रहा हूँ आपको क्योंकि मेरे पास जो पुस्तकें थीं उनमें कवर लगा हुआ है और जिसको हटाना मुश्किल था, इसलिए मैंने आगे का जो पेज है वो आपके बीच में रख दिया है दोनों पुस्तकों का। अगली जो पुस्तक है देखिए, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, हिंदी साहित्य का इतिहास। ये वाली पुस्तक भी दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है UGC NET की परीक्षा के लिए। इसमें आपको न सिर्फ एक यूनिट का, न सिर्फ दो यूनिट का, आप देखेंगे हिंदी साहित्य के इतिहास से लेकर के, नामकरण से लेकर के आखिर तक जितनी भी आपकी अन्य गद्य विधाएं हैं, चाहे आपकी कहानी है, चाहे नाटक है, कविताएं हैं, उन सब के बारे में जितने भी आपके युग हैं, है ना, रीतिकाल, भक्तिकाल, उसके बाद आपके प्रगतिवाद से लेकर प्रयोगवाद, छायावाद, सबका मिश्रण क्या है, हिंदी साहित्य का इतिहास। संपादक जो डॉक्टर नगेंद्र है और संपादक सह संपादक जो हैं डॉक्टर हरदयाल, ये वाली पुस्तक में आपको सारी चीज़ें इसमें मिल जाएंगी। तो बहुत ही अच्छी पुस्तक है ये भी, इसको भी आप परचेज़ कर सकते हैं यूजीसी नेट जेआरएफ की परीक्षा को पास करने के लिए। ये दो चीज़ें होगी दोस्तों। इसके अलावा अगर आपके पास डॉक्टर बच्चन सिंह का आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास और हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास हो सकता है तो आप उनको भी परचेज़ कर सकते हैं, बहुत ज़रूरी है वो भी। यहाँ पर मैं इसलिए नहीं ला पाया हूँ उनकी इमेज को क्योंकि मेरे फ़ोन में उनकी पीडीएफ थी, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि आप उनको भी अपने पास रख सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है दोस्तों तो कोई बात नहीं, अगर आप पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप के साथ ज्वाइन हो सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। तो ये तो होगी चार पुस्तकें दोस्तों। इसके बाद देखिए हिंदी साहित्य के इतिहास से रिलेटेड जो अन्य पुस्तकें हैं, आप चाहें तो विश्वनाथ त्रिपाठी का जो हिंदी साहित्य का सरल इतिहास है इसको ले सकते हैं। ठीक है, बहुत छोटी सी पुस्तक है ये, इसको भी आप खरीद सकते हैं। बेसिक है, इसमें छोटी छोटी चीज़ें संक्षिप्त करके दी गई हैं, है ना। और हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास, ठीक है, राम स्वरूप चतुर्वेदी की ये पुस्तक है, इसको भी आप देख सकते हैं हिंदी साहित्य के इतिहास के से रिलेटेड चीज़ों को समझने के लिए, ठीक है ना। तो ये दो तीन चार पुस्तकें हैं जहाँ से प्रश्न पूछने की संभावना रहती है, है ना। उसके अलावा देखिए अन्य जो पुस्तकें हैं, हिंदी का गद्य साहित्य, आप देखते हैं आपकी जो पाँचवीं से लेकर के दस जो यूनिट्स हैं वो सारी की सारी यूनिट्स अगर कोई बुक अच्छे से कवर करती है तो वो है आपका हिंदी का गद्य साहित्य डॉक्टर रामचंद्र तिवारी की। तो दोस्तों ये पुस्तक हिंदी साहित्य में या यूँ कहें नेट के विद्यार्थियों के लिए अन्य पुस्तकों की अपेक्षा थोड़ी सी कॉस्टली हो सकती है, कीमती है ये बहुत ज़्यादा। इसकी जो आपको अमेज़ोन में अगर ये मिलेगी ये पुस्तक तो नौ सौ चौबीस रुपये उसका वहाँ पर रेट दर्शाया गया है और उसके साथ ही साथ इकहत्तर रुपये इसके साथ वो क्या मांग रहे हैं आपके डिलीवरी चार्जेस। तो इन शॉर्ट कहने का मतलब ये है कि लगभग थाउजेंड के आसपास आपको ये बुक मिलेगी, ठीक है ना। लेकिन जब मैंने ये पुस्तक खरीदी दोस्तों तो मुझे लगभग सात सौ के आसपास ये मिल गई थी। हो सकता है आपको थोड़ी सी महंगी पड़े। अगर आप वाकई में चाहते हैं कि आप जेआरएफ करना चाहते हैं तो आप इस बुक को एक बार ज़रूर खरीदिए। नहीं खरीद सकते कोई बात नहीं, Hindi Sahityawarta चैनल में आपको इन्हीं सब पुस्तकों का मिश्रण मिल जाएगा। इन सब पुस्तकों के ज़रिए ही मैंने अपने नोट्स तैयार किए हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको भी वो नोट्स चाहिए होंगे तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। इसके ऊपर हम पूरा काम कर रहे हैं दोस्तों। आपको लगभग विद इन टू और थ्री मंथ्स में कंप्लीट जो भी हैं आपको यो नोट्स प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। इसके अलावा जो काव्यशास्त्र के लिए है, देखिए जो हमारा साहित्य शास्त्र वाला यूनिट है उसके लिए डॉक्टर भागीरथ मिश्र की जो पुस्तक है बहुत उपयोगी है, जो होनी चाहिए आपके पास। नहीं है पाश्चात्य पाश्चात्य और भारतीय काव्यशास्त्र के लिए आपके पास बुक तो भी कोई बात नहीं है, क्योंकि जो आपकी अन्य पुस्तकें हैं जैसे आपका गोविंद पांडे एंड सरस्वती पांडे वाली पुस्तक है, तो वहाँ से प्रश्न भी इस तरीके से ही पूछे जाते हैं, ज़्यादा डीप नहीं पूछा जाता है। तो इसके लिए आपको बुक अगर आप ले रहे हैं तो मच बेटर है भागीरथ मिश्र की जो मेरे पास है। अगर आपके पास कोई और है तो वो भी चल सकती है, बशर्ते आपके पास कुछ ना कुछ कंटेंट ज़रूर होना चाहिए, इसके लिए आपके पास मटेरियल होना चाहिए, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, इसके बाद हिंदी भाषा एवं साहित्य का वस्तुनिष्ठ इतिहास। तो इससे पहले तो बात होगी जो भी आपकी इतिहास से संबंधित पुस्तकें हैं, गद्य साहित्य से रिलेटेड जो पुस्तकें हैं, आपके नाटकों कहानियों के विषय वस्तु को जानने के लिए, आधारभूमि को जानने के लिए, है ना, आपकी जितनी भी जो वैचारिक चीज़ें हैं, जो भी आपके कंसेप्चुअल क्वेश्चन हैं, वो आपके क्लियर होंगे। जो पहले मैंने आपको बुक्स की इमेजेस बताई, उन सभी पुस्तकों से आपके जितने भी कंसेप्चुअल क्वेश्चन हैं वो क्लियर हो जाएंगे, ठीक है ना। अब बात ये आती ही है कि जो आपके फैक्चुअल क्वेश्चंस हैं, जो मैं पिछले कल अपनी पीछे वाली वीडियो में discuss कर रहा था कि जो फैक्चुअल क्वेश्चंस होते हैं उनको आपने कैसे याद रखना है, ये हमने कंप्लीट उसके बारे में बात कर ली थी। अब देखिए उन फैक्चुअल क्वेश्चन को कॉन्सेप्ट हमने क्लियर कर लिया, जो भी हमारे पास बुक्स थी, टेक्स्ट थी, उनको हमने पढ़ लिया। अब हमारा काम क्या था, फैक्ट को क्लियर करना है। तो वो सबसे बेस्ट जो बुक है देखिए ये वो है हिंदी भाषा एवं साहित्य का वस्तुनिष्ठ इतिहास, सरस्वती पांडे और गोविंद पांडे, जो दो इसके राइटर हैं। देखिए ये वाली बुक आप ज़रूर उसके बाद पढ़िएगा। सबसे पहले आपका काम एक ही है कि जितनी भी मैंने बुक्स बताई उनमें से एटलीस्ट तीन बुक्स आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। हिंदी साहित्य का इतिहास डॉक्टर नगेंद्र वाला, आचार्य रामचंद्र शुक्ल वाला, या फिर बच्चन सिंह, इन तीनों को आप रख ही लीजिए अपने पास, तो वो मच बेटर है, है ना। उसके बाद गद्य साहित्य और पाश्चात्य और भारतीय काव्यशास्त्र के लिए कोई एक पुस्तक, क्लियर है। नेक्स्ट उसके बाद ये सारी चीज़ें आपने ले ली, फिर आपने क्या काम करना है, आपको हिंदी भाषा एवं साहित्य का वस्तुनिष्ठ इतिहास सरस्वती पांडे और गोविंद पांडे की पुस्तक, जो वस्तुनिष्ठ चीज़ों के लिए, ऑब्जेक्टिव चीज़ों को समझने के लिए, वहाँ से आप क्या करेंगे, उसकी एक एक लाइन को याद करना ज़रूरी है, उसको समझना ज़रूरी है, है ना। ये आप तब कर पाएंगे जब आप पीछे के इतिहास वाली पुस्तकों को अच्छे से समझेंगे, ठीक है। उसके बाद आप इसको ईजिली समझ जाएंगे। बच्चे क्या करते हैं कि इस पुस्तक को भी समराइज़ करने लग जाते हैं कि इससे भी हमने संक्षिप्त करना है। आप देखेंगे प्रीवियस ईयर के पेपर्स में ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें पूछी गई हैं जो हम सरस्वती पांडे और गोविंद पांडे से भी निचोड़ के छोड़ जाते हैं, तो वो नहीं छोड़नी है, पांडे को पूरा कंप्लीट करना है, क्लियर है। इसके बाद आती है बात दोस्तों कि जो आपके गाइड बुक्स हैं वो कौन-कौन से आपके पास होना ज़रूरी है। तो देखिए यहाँ पर मैंने तीन रख दी हैं, अगर आपको लगता है कि इनमें से एक से भी आपका काम चल पड़ेगा तो वो मच बेटर है। या फिर बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझे ऐसा भी कहते हैं कि सर क्या ऐसी कोई एक बुक मिल जाएगी जिसमें सारी चीज़ें कंबाइंड हैं? तो उनके लिए सिर्फ इतना मैं कहना चाहूँगा कि कंबाइंड UGC NET या JRF के लिए कोई पुस्तक हो ही नहीं सकती। देखिए, UGC NET का जो पाठ्यक्रम है वो बहुत ज़्यादा है और इतने सारे पाठ्यक्रम को एक पुस्तक में पिरोना बहुत मुश्किल है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि क्या जो अरिहंत है या फिर आपकी जो प्रतियोगिता साहित्य सीरीज़ की पुस्तक है उनमें तो सारी चीज़ें समाहित हैं, लेकिन वो पुस्तकें सफिशिएंट नहीं हैं। बहुत सारी चीज़ें ऐसा होंगी, आपने देखा भी होगा एग्ज़ाम में कि उनसे आपको सिर्फ आइडिया मिल रहा है, उनसे आप संक्षिप्त चीज़ें आपको मिल रही है, महत्वपूर्ण चीज़ें जो मेन मेन है वो चीज़ें मिल रही हैं, लेकिन कुछ जो बारीक चीज़ें हैं, जो बिल्कुल कंसेप्चुअल चीज़ें हैं, वो वहाँ पर अच्छे से नहीं दी गई हैं। ये बात आप देखेंगे जो भी आपके कथेतर गद्य वाली चीज़ें हैं वहाँ पर आपको बिल्कुल संक्षिप्त उसका दिया गया है, है ना। तो वहाँ से ये क्लियर नहीं हो सकता, एक पुस्तक इसकी नहीं होगी। सच में ही अगर आप JRF करना चाहते हैं तो एक पुस्तक के पीछे नहीं भागिए, जहाँ से आपको जो कंटेंट मिल रहा है उसको उठाइए, उसको पढ़िए, उसको नोट डाउन कीजिए, वो ही मच बेटर है। तो देखिए, गाइड बुक का काम लास्ट में है या फिर बीच में आप इनको देखते रहिए कि किस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना है, वो आप तब ले सकते हैं। ओंकारनाथ वर्मा जो उपकार प्रकाशन हैं, है ना, उपकार की पुस्तक है, बहुत अच्छी पुस्तक है। डेट्स आप उसके लिए श्योरिटी के साथ जा सकते हैं, जितने भी उसमें डेट्स हैं वो लगभग लगभग सही हैं, ठीक है। उसके बाद अशोक तिवारी की है प्रतियोगिता साहित्य सीरीज़ की पुस्तक है ना, गाइड बुक, उसकी भी आप हेल्प ले सकते हैं, अच्छी है। अरिहंत की, अरिहंत में शायद थोड़ा बहुत ऊपर नीचे डेट्स वगैरह में है, उसको आप थोड़ा संभल के पढ़िए, दूसरी किताबों के साथ मैच करके पढ़िएगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। एक और चीज़ है, देखिए गाइड बुक्स को पढ़ने का फ़ायदा क्या है, इसमें आपको प्रीवियस ईयर के पेपर भी मिल जाते हैं लगभग दो तीन साल पीछे के, लेकिन वो भी सफिशेंट नहीं है। तो प्रीवियस ईयर के पेपर जो भी हैं उनके लिए अलग से एक किताब बन के ही आती है, जिसमें लगभग टेन ईयर के जो प्रीवियस ईयर पेपर हैं वो दिए गए होते हैं, वो भी बहुत ही महत्वपूर्ण है UGC NET JRF की परीक्षा को पास करने के लिए, ठीक है। चाहे आप उपकार के लीजिए, चाहे आप अरिहंत के लीजिए, चाहे प्रतियोगिता साहित्य सीरीज़ के लीजिए, उनको भी, वो भी आपको बाज़ार में उपलब्ध हो जाएंगे प्रीवियस ईयर के पेपर लगभग नौ दस सालों के, ठीक है। वो बहुत ज़रूरी है। और सिलेबस वो तो आपके पास होना ही चाहिए, उसकी एक कॉपी आप पहले से ही निकाल के रख सकते हैं। ये तो हो गई बात दोस्तों कि जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। इसके अलावा देखिए हमारे पास बचता है कहानी, नाटक, निबंध, उपन्यास और अन्य जो गद्य विधाएं हैं, या फिर आपका जो कविता वाला पोर्शन है वो आपका पूरा का पूरा बच जाता है, ठीक है। तो उसके लिए हमने क्या करना है, देखिए सिंपली जो टेक्स्ट जिनको हम कहते हैं, इनको आप पीडीएफ के ज़रिए भी पढ़ सकते हैं, या फिर आपको कहीं उपन्यास मिलता है, जो उपन्यास आपको पास हार्ड कॉपी जिसकी मिल रही है वो आप खरीद लीजिए बाज़ार से। अगर आपको लगता है कि आपके पास उपन्यास खरीदने के लिए इतने सारे पैसे नहीं है, आपको कहानियों खरीदने के लिए पैसे नहीं है, तो आप Hindi Sahityawarta चैनल के साथ जुड़िए। हम कंप्लीट आपको हिंदी साहित्य के जो कहानियाँ हैं, गद्य हैं, अन्य विधाएँ हैं, निबंध हैं, इन सब के आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड कर देंगे। आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें हमने वहाँ पर पहले से ही डाल दी हैं, ठीक है ना। इसके अलावा जो भी चीज़ें हैं, देखिए आपका कविता वाला जो पोर्शन है उसकी भी व्याख्या सहित आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी पीडीएफ, ठीक है। और एक चीज़ इसमें हमारी छूट गई है, देखिए जो फर्स्ट यूनिट है उसको आप कहाँ से कवर अप कर सकते हैं, वो आप सरस्वती पांडे और गोविंद पांडे से ही कवर अप कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ से कुछ एक लोग क्या कहते हैं कि व्याकरण अलग से लेना पड़ेगा क्या, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। UGC NET की परीक्षा में व्याकरण से रिलेटेड बहुत कम प्रश्न पूछे जाते हैं, या यूँ कहें पूछे ही नहीं जाते हैं, हिंदी भाषा के विकास से पूछे जाते हैं, तो वो आपका सरस्वती पांडे और गोविंद पांडे की पुस्तक से क्लियर हो जाता है ईजिली, है ना। आपको नगेंद्र की पुस्तक में भी वो चीज़ मिल जाएगी। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको UGC NET की परीक्षा को क्रैक करने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। एक पुस्तक आपको कतई नहीं मिल सकती है। I hope बहुत सारे विद्यार्थी जो ये कह रहे थे कि सर हमें पुस्तकों की जानकारी नहीं है, तो उनके लिए ये वाली पुस्तकें काफ़ी सफिशेंट हो सकती हैं। एक बार फिर से मैं आपको दिखा दूं कि कौन-कौन सी पुस्तकें हैं। देखिए, हिंदी साहित्य का इतिहास शुक्ल का, नगेंद्र का, उसके बाद हिंदी साहित्य का संवेदना का विकास रामस्वरूप चतुर्वेदी का, साहित्य का सरल इतिहास विश्वनाथ त्रिपाठी का, गद्य साहित्य रामचंद्र तिवारी, ठीक है। आपके पास वस्तुनिष्ठ साहित्य का इतिहास होना चाहिए। तो ये जितनी भी चीज़ें आपको मैंने बताई बहुत ही महत्वपूर्ण है। बच्चन सिंह का इतिहास भी आप रख सकते हैं। इनमें से एटलीस्ट आप आधी भी मंगवा लेंगे तो वो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाला है। अगर आपको लगता है कि मुझसे कुछ कमी रह गई है या आपके पास इससे बेहतर कोई पुस्तकें हैं तो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।